Friends, easy to cook food में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ chhole bhature. बिल्कुल ही अलग तरीके से बनाऊँगी और ये झटपट तैयार हो जाता है। जो मार्केट में खाते हैं उससे अच्छा और बेहतर तरीके से आप घर पर बना सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। तो मैंने वीडियो को नीचे में लिंक को डाल रखा है, वहाँ से सीधे आप फेसबुक, इंस्टाग्राम पर मुझे जाकर फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए मैं रेसिपी को शुरू करती हूँ। तो यहाँ पर मैंने लिया है 500 ग्राम मैदा और इसमें मैं डालूँगी एक कटोरी सूजी। ये देखिए, तो बारीक हो या तो मोटी वाली सूजी, कोई भी आप इसे इसमें डाल सकते हैं। तो देखिए, इस कटोरी से मैंने एक कटोरी डाला है और इसमें मैं डाल रही हूँ रिफाइंड तेल दो चम्मच और एक कटोरी मैंने यहाँ पर दही डाला है और अच्छे से मैं मैदे में मिला लेती हूँ। और यहाँ पर मैंने लिया है एक गिलास दूध और थोड़ा थोड़ा दूध इस तरह से डालते जाऊँगी और मैदे में अच्छे से मिला लूँगी। एक बार में आप ना डालें, थोड़ा थोड़ा करके डालें और इसे मिलाते जाएँ। ऐसे बिल्कुल ही मुलायम डो मैं तैयार कर लूँगी। तो ये देखिए हमारा डो तैयार हो गया है। तो इसे 10 मिनट के लिए मैं सेट होने के लिए रख देती हूँ। तो ग्रेवी के लिए मैंने यहाँ पर लिया है दो प्याज और यहाँ पर मैंने तीन हरा मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा और ये मैंने खड़ा गरम मसाला लिया है और तीन मैंने यहाँ पर टमाटर लिया, थोड़ा सा मैंने यहाँ पर लिया है लहसुन। तो अगर आपने इस तरह से छोले नहीं बनाए हैं तो एक बार मेरे तरीके से भी बनाकर आप देखें, आपको बहुत पसंद आएगा। मैंने तेल को डाल दिया है और इसमें मैंने खड़ा गरम मसाला डाला है और इसमें मैंने डाला है लहसुन और इसमें मैं डाल रही हूँ अदरक और हरा मिर्च, बारीक कटा हुआ टमाटर और बारीक कटा हुआ मैं इसमें प्याज को डाल दे रही हूँ। ऐसे दो से तीन मिनट मिलाते हुए मैं मीडियम गैस पर भून लूँगी। तो इस तरह से मसाला भूंज कर और इसे पीस कर छोले में डालेंगे तो अलग ही टेस्ट आता है। तो दो मिनट के लिए मैंने ढक्कन लगा दिया था। तो ये देखिए मैंने छोले को उबाल लिया है और ये अच्छे से पक गया है। मैंने नमक डालकर इसे उबाला है तो मैं इसे साइड में रख देती हूँ। यहाँ पर हमारा मसाला जो रेडी हो गया है तो मैं इसे एक बार मिला लेती हूँ। ये देखिए, तो इसे डायरेक्ट मैं मिक्सी जार में ही निकाल लेती हूँ। जब ये ठंडा हो जाएगा हल्का सा तो मैं पीस लूँगी। तो ये देखिए, तो यहाँ पर मैंने इसे पीस लिया है। तो यहाँ पर मैंने लिया है सेम कढ़ाई और इसमें मैंने डाला है दो चम्मच तेल और इसमें एक छोटा चम्मच मैंने जीरा डाला है। दो मैं इसमें डालूँगी लाल मिर्च और दो मैं डालूँगी इसमें तेज़पत्ता। और जो मैंने मसालों को पीसा है वो इसमें मैं डाल देती हूँ।
और इसे मीडियम गैस पर एक से दो मिनट के लिए मैं भून लूँगी। तो इसमें मैं डालूँगी अब सूखा मसाला। दो मिनट हो गया है। तो एक छोटा चम्मच मैं इसमें हल्दी पाउडर डालूँगी और एक छोटा चम्मच मैं इसमें गोलकी जीरा का पाउडर डाल रही हूँ। और इसमें मैं छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाली ही। ये तीखी वाली नहीं होती है, सिर्फ मैंने कलर के लिए डाला है। अगर मसालों का क्वांटिटी आपको कम लग रही है तो आप इसमें बढ़ाकर डाल सकते हैं। मसाला हमारा भुंजा गया था तो मैं इसमें छोले को डाल दी हूँ और इसे मिलाते हुए दो मिनट के लिए मैं मिला लेती हूँ इसे। तो स्वाद अनुसार मैंने यहाँ पर नमक डाला है। तो इसे दस मिनट के लिए मैं ढक्कन से ढक देती हूँ। तो ये देखिए छोले में अच्छे से उबाल आने लगा है। तो इसे मैं मिला लेती हूँ और इसमें मैं बारीक कटा हुआ धनिया डाल देती हूँ। तो छोला हमारा बिल्कुल ही रेडी हो गया है। तो गैस को मैं बंद कर देती हूँ और इधर हमारा जो मैदा है वो भी सेट हो गया है। ये देखिए। तो अगर आपके पास ज़्यादा समय हो, एक से दो घंटे के लिए भी आप छोड़ सकते हैं, या तो आप इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं। दो तीन दिन तक ये आराम से रहता है, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। तो मैंने यहाँ पर रोटी का जो साइज़ का गोला होता है उस तरह मैंने उसे थोड़ा सा छोटा मैंने गोला लिया है और इस तरह से एक एक करके मैं बेल लेती हूँ। तो भटूरे मैं थोड़ा मोटा ही रखती हूँ। ठंडा होने के बाद ये मुलायम ही रहता है। अगर ज़्यादा पतला रखिएगा तो वो ठंडा होने के बाद कड़ा जैसा हो जाता है, खाने में भी टेस्टी नहीं लगता है। तो ये देखिए, यहाँ तेल है जो गर्म हो गया है, तो इसमें मैं इसे डाल देती हूँ। तो इसे उलटते पलटते मैं इसे तल लूँगी। तो ये देखिए, ये हो गया। तो मैं इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ और इसी तरह से बाकी का भटूरे है जो तलकर मैं तैयार कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो एक बार मेरे तरीके से घर पर आप ज़रूर बनाइएगा। यकीन माने फ्रेंड्स, एक बार अगर बनाएंगे तो हर बार आप इसी तरह से बनाना पसंद करेंगे। तो यहाँ पर मैंने भटूरे है जो रेडी कर लिया है। तो गरम गरम भटूरे और साथ में मैंने छोले को रेडी कर लिया है और ये सचमुच खाने में बहुत ज़्यादा फ्रेंड्स स्वादिष्ट है। तो आप बिल्कुल भी मिस ना करें और मेरे तरीके से घर पर ज़रूर बनाएं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मैं मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।